तो ISL Season 8 के मैच नंबर सैंतीस होने जा रहा है North United FC versus ATK Mohun Bagan. शाम साढ़े सात बजे से फटोजा स्टेडियम पर मैच स्टार्ट हो जाएगा। आप अगर चाहते हो इस मैच को ऑनलाइन हॉटस्टार, जियो टीवी और ऑन Football पर देख सकते हो। इसके अलावा आप अगर टीवी में देखना चाहते हो तो आपको स्टार स्पोर्ट्स नेटवर्क फॉलो करना पड़ेगा। चलिए इस मैच के हम लोग Preview कर लेते हैं। मैं आपको दोनों टीमों का स्टेक्स बताऊंगा, दोनों टीमों की तरफ से कौन की खिलाड़ी बन सकता है, दोनों का क्या लाइनअप होगा और साथ साथ कौन इस मैच को जीत सकता है, किसका विनिंग परसेंटेज ज़्यादा है वो भी बताने की कोशिश करूंगा। तो आपको अगर ये सब कुछ जानना है इस मैच रिलेटेड तो इस वीडियो को अंत तक जरूर देखते रहना। तो इस मैच पे एक तरफ है नॉर्थ यूनाइटेड एफसी, जिन्होंने अपने लास्ट मैच पे एक ज़बरदस्त जीत हासिल किया था और उस मैच का कॉन्फिडेंस इस मैच पे वो लेके आ रहा है एटीके मोहन बागान को फेस करने के लिए। दूसरी तरफ एटीके मोहन बागान अपने लास्ट चार मैचों में से एक भी मैच जीता नहीं है। कहीं ना कहीं उनका मोरल और कॉन्फिडेंस बहुत ही ज़्यादा यहाँ पर डाउन रहेगा इस मैच पे और यहाँ पर वो कमबैक भी करना चाहेगा, अपना मोमेंटम को भी फिर से पकड़ना चाहेगा। नॉर्थ यूनाइटेड एफसी ऑलरेडी अपने मोमेंटम में चल रहा है और उसको बरकरार रखना चाहेगा। दोनों के बीच एक अच्छा मुकाबला हम लोग एक्सपेक्ट कर सकते हैं। दोनों के पास भाई अच्छा खासा भूख नज़र आ रहा है जीत का। नॉर्थ यूनाइटेड एफसी ऑलरेडी अपना भूख कंप्लीट कर चुका है लास्ट मैच पे और एटीके मोहन बागान और भी ज़्यादा भूखा है। तो यहाँ पर भाई आप लोग देख सकते हो कि एक बहुत ही टफ मुकाबला होगा। हम लोग एक टाइट मैच को उम्मीद यहाँ पर रख सकते हैं। इसके बाद चलिए हम दोनों टीमों का स्टेक्स देख लेते हैं। तो नॉर्थ यूनाइटेड एफसी की बात किया जाए तो नॉर्थ यूनाइटेड एफसी अभी भाई नौवें पोजीशन पर खड़ा है पॉइंट टेबल के, लेकिन लास्ट मैच पे बहुत ही उम्दा तरीके से उन्होंने जीत हासिल किया था, क्लीन शीट भी रखा था। दो जीरो से ईस्ट बंगाल को उन्होंने हराया था उस मैच पे और एक अच्छा कॉन्फिडेंस के साथ आ रहा है। हालांकि उनके पास उस मैच पे दो इंपॉर्टेंट खिलाड़ी भी मौजूद नहीं था, हनन संटना और स्ट्राइकर देसन ब्रॉन। उसके बावजूद भी भाई उन्होंने एक अच्छा जीत हासिल किया था क्योंकि उनके पास उनका इंजन मौजूद था खसा खमारा। एक खिलाड़ी बहुत ही अच्छी तरीके से मैच को सेटअप किया था। उनका जो माइंड सेट है, उनका जो गेम कंट्रोल है, गेम रीडिंग है, वो बहुत ही उम्दा है और ये बहुत ही ज़्यादा काम आया है इस मैच पे नॉर्थ यूनाइटेड एफसी को। खसा खमारा ने उस मैच पे 93 टचेस लिया था। किसी एक मैच पे किसी नॉर्थ यूनाइटेड एफसी खिलाड़ी द्वारा सबसे ज़्यादा टचेस है और ISL के किसी भी सिंगल मैच पे ज़्यादा टचेस भी भाई उस मैच पे किया था खसा खमारा ने 93। बहुत ही अच्छा उन्होंने खेल दिखाया था। उससे पहले जो मैच था भाई वहाँ पर वो मौजूद नहीं था और उनका खमी भाई बहुत अच्छी तरीके से यहाँ पर भुगतना पड़ा था नॉर्थ यूनाइटेड एफसी को। लेकिन इस मैच पे जब उन्होंने कमबैक किया और रिजल्ट उनको मिल चुका है। और यहाँ पर खालिद जमील ने एक और चीज़ क्लियर कर दिया है कि वो एटीके मोहन बागान के बारे में ज़्यादा नहीं सोच रहा है, वो अपने बारे में ज़्यादा सोच रहा है किस तरीके से टीम को और भी ज़्यादा मजबूत किया जाए, किस तरीके से मोमेंटम को बरकरार रखा जाए। अच्छा अच्छा वो काम कर रहा है, हार्डवर्क कर रहा है, पूरा खिलाड़ी का जो माइंडसेट है भाई वो ठीक ठाक वो रखने की कोशिश कर रहा है। इन्होंने वो सब कुछ कहा है अपने इंटरव्यू में। साथ साथ उन्होंने अपडेट दिया है देवसन ब्रॉन और हनन संटाना को लेकर, वो भी भाई पूरी तरीके से अभी फिट है। उन्होंने बताया है कि वो सिलेक्शन के लिए अभी रेडी हो चुका है। इसके बाद चलिए हम बात कर लेते हैं एटीके मोहन बागान के बारे में। तो भाई एटीके मोहन बागान का head coach Antonio Lopez Habas ने पार्ट अवे कर लिया है, उन्होंने स्टेप डाउन कर दिया है अपने पद से। अब उनका जो असिस्टेंट कोच था मैनुअल कैस्कलाना, वो इस मैच पे इंटरिम कोच की तरह काम करने वाला है। उन्होंने भी भाई इससे पहले हवस के गैर मौजूदगी में बहुत सारा मैच मैनेज किया है और उनके पास अच्छा खासा एक्सपीरियंस है एटीके मोहन बागान को मैनेज करना। एटीके मोहन बागान के साथ उन्होंने बहुत दिन बिताया है तो उतना ज़्यादा कुछ इफेक्ट नहीं पड़ेगा। लेकिन शॉकिंग न्यूज है कि भाई हबस ने स्टेप डाउन कर दिया है, लगातार चार मैचों में जीत नहीं मिला था और हबस एक विनिंग मेंटालिटी के साथ काम करता है, लेकिन चार मैच पे जीत ना मिलने के बाद उन्होंने सोचा कि टीम के लिए ज़्यादा बेहतर रहेगा मैं अगर स्टेप डाउन कर देता हूं यहां पर तो। और सुनाई दे रहा है कि एफसी गोवा के जो हेड कोच है भाई वन फर्नांडो, उनके साथ बातचीत चल रहा है एटीके मोहन बागान का और ऑफिशियल स्टेटमेंट भी आ चुका है यहाँ पर एफसी गोवा के तरफ से। एफसी गोवा ने ऑफिशियल अनाउंस कर दिया है कि वन फर्नांडो अब उनके साथ जुड़ा नहीं है। सिर्फ एटीके की तरफ से ऑफिशियल अनाउंसमेंट बाकी है, वो भी शायद हो जाएगा जब मैं वीडियो अपलोड करके आपको दूंगा तब तक शायद अपडेट आ जाएगा कि फर्नांडो टेक ओवर कर रहा है एटीके मोहन बागान को। लेकिन इस मैच के लिए आपको कैस्कलाना नजर आएगा। चलिए देखते हैं कि क्या होता है आगे चलकर। कोच को लेकर जो मामला भी क्रिएट हुआ है भाई बहुत ही ख़राब लग रहा है कि एक तरफ एक टीम को मिड सीजन मिड सीजन नहीं भाई सीजन का शुरुआत है, अभी बहुत अच्छी तरीके से टीम परफॉर्म कर रहा था, टीम कमबैक कर रहा था, उस सिचुएशन में वन फर्नांडो छोड़कर आ रहा है। दूसरी तरफ एटीके मोहन बागान को एंटोनियो लोपेस हबस क्यों छोड़ा है वो भी भाई अभी तक क्लियर नहीं है। सुनाई दे रहा है कि खराब परफॉर्मेंस के चलते ही, लेकिन मैनेजमेंट ने भाई उनको रखने की कोशिश किया था, उनको बताया था कि हम आपको टाइम देंगे, लेकिन लोपेज हबस ने भाई उसको नहीं सुना है और उन्होंने पार्ट अवे कर लिया है। बेस्ट ऑफ लक उनके फ्यूचर के लिए। और ISL में भाई दो दफ़ा ISL का ट्रॉफी हासिल किया है, सबसे ज़्यादा सक्सेसफुल कोच ISL में उनको ही माना जाता है कि ऐसा लौता हेड कोच है जिन्होंने दो दफ़ा चैंपियनशिप को हासिल किया है। दोनों बार ही एटीके के साथ उन्होंने किया था 2014 और 2019-20 में। तो ये रहा भाई एटीके मोहन बागान के कोचिंग सिचुएशन। लेकिन अगर मैं परफॉर्मेंस की बात करूं तो परफॉर्मेंस भाई बहुत ही ख़राब चल रहा है उनके, डिफेंसिवली बहुत सारा गोल उन्होंने कॉन्सीड किया है, गोल भी नहीं आ रहा है। खिलाड़ियों का जो भाई मेन पोटेंशियल है उस पोटेंशियल पर कोई भी नहीं खेल रहा है। और उसको ही भाई यहाँ पर पॉइंट आउट किया है मैनुअल कैस्कलाना कि अब खिलाड़ियों के पास फुल्ली छूट है, वो अपने टैलेंट को दिखा सकते हैं। यहाँ पर कोच को कोई भी ब्लेम नहीं कर सकता है क्योंकि कोच जा चुका है बाहर। अब खिलाड़ी के पास पूरा रिस्पॉन्सिबिलिटी आ रहा है इस मैच पे जीत दर्ज करने का और अपने आप को प्रूव करने का। तो किस तरीके से अब क्या होगा वो तो हमें भाई मैच के बाद ही पता चलेगा, मैच के दौरान ही पता चलेगा। दोनों के तरफ से बहुत सारा हलचल हमें नजर आया है। जितना भी सिचुएशन है भाई मैंने आपको बता दिया। तो ये सब कुछ भाई टीमों के स्टेक्स में ही जा रहा था और मैंने आपको बताया। इसके बाद अगर हेड टू हेड की बात करूँ तो भाई हेड टू हेड मामला टोटल चार बारी हुआ है। लास्ट सीजन सेमीफाइनल खेला था एटीके मोहन बागान के साथ नॉर्थ यूनाइटेड एफसी, और एटीके मोहन बागान कभी भी अपने होम ग्राउंड पर हारा नहीं था। दूसरी तरफ नॉर्थ यूनाइटेड एफसी ने भी अपने होम ग्राउंड पर हारा नहीं था। तो एक बहुत ही टफ चैलेंज रहने वाला है यहाँ पर एटीके मोहन बागान का, क्योंकि नॉर्थ यूनाइटेड एफसी अपने होम पर है इस मैच पे, इसीलिए नॉर्थ यूनाइटेड एफसी की शायद अपर हैंड हो सकता है। इंजरी कॉन्सर्न मैंने आपको बताया कि देसन ब्राउन और यहाँ पर हर्नन संटाना कमबैक कर जाएगा, लेकिन विलियम्स लालून फेला शायद इस मैच पे मिस हो जाएगा नॉर्थ यूनाइटेड एफसी की तरफ से। एटीके मोहन बागान की तरफ से कोई भी इंजरी कॉन्सर्न नहीं है। अब चलिए हम लाइनअप के ऊपर बातचीत कर लेते हैं। तो नॉर्थ यूनाइटेड एफसी का फॉर्मेशन मुझे लग रहा है कि फोर थ्री थ्री रहने वाला है। गोल कीपिंग में मिचो को यूज कर सकता है यहाँ पर, क्योंकि मिचो ने बहुत ही अच्छा परफॉर्म किया था लास्ट मैच पे। उसके बाद Prabhat Lakra, Patrick Floatman, Justin George, Gurjinder Kumar, Khasa Khamara, Imran, Pragyan Gogoi, उसके बाद रोचर जिला, मैथ्यूज कॉरियर और वीपी सुहेर। अगर यहाँ पर देसन ब्राउन ठीक ठाक रहता है तो उनको भी मौका मिल सकता है। मुझे लग रहा है कि देसन ब्राउन और यहाँ पर संतना को बेंच से यूज कर सकता है खालिद जमील। एटीके मोहन बागान की अगर मैं बात करूँ तो इनका भी फॉर्मेशन शायद फोर थ्री थ्री रहेगा, क्योंकि डिफेंसिवली बहुत सारा एरर हमें नजर आ रहा है। गोलकीपिंग में अमरिंदर, उसके बाद प्रीतम कोटाल, दीपक तंगड़ी, तीरी, सुभाषिस बोस, उसके बाद रहेगा हुगो, जॉनी काउको, आशुतोष मेहता, लिस्टन कोलासो, उसके बाद रॉय कृष्णा और मनवीर सिंह। तो ये रहा मेरी तरफ से प्रिडिक्टेड लाइनअप इस मैच के लिए। दोनों टीमों का आप लोग भी क्या सोच रखते हो कमेंट करके मुझे जरूर बताना। इसके बाद हम चले कुछ फैक्ट के ऊपर बात कर लेते हैं। तो पहला फैक्ट है कि भाई रॉय कृष्णा और डेविड विलियम्स ने मिलकर टोटल सात गोल कंट्रीब्यूशन दिया है नॉर्थ यूनाइटेड एफसी के खिलाफ। ये दोनों खिलाड़ी बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव साबित हुआ है नॉर्थ यूनाइटेड एफसी के साथ जब भी मैच हुआ है एटीके मोहन बागान का तब। इसके बाद दूसरा फैक्ट है कि भाई नॉर्थ यूनाइटेड एफसी अपने होम मैचों पर अनबीटन है एटीके मोहन बागान के खिलाफ। दूसरी तरफ एटीके मोहन बागान भी अपने होम मैचों पर अनबीटन है नॉर्थ यूनाइटेड एफसी के खिलाफ। तो ये एक बहुत बड़ा फैक्ट है। उसके बाद तीसरा फैक्ट है कि भाई चार different goal scorer North United FC के तरफ से गोल लगाया है एटीके मोहन बागान चार मैचों में। दो भाई हमें लीग स्टेज में मैच देखने को मिला था और दो सेमीफाइनल में मैच देखने को मिला था इन दोनों के बीच, और इन चार मैचों में चार चार अलग अलग गोल स्कोरर था नॉर्थ यूनाइटेड एफसी के तरफ से। तो ये रहा इस मैच से रिलेटेड कुछ फैक्ट। अब चलिए हम विनिंग चांसेस के ऊपर बातचीत कर लेते हैं। तो मेरे हिसाब से इस मैच पे कहीं ना कहीं नॉर्थ यूनाइटेड एफसी का पलड़ा भारी रह सकता है, क्योंकि एटीके मोहन बागान का जो टीम है भाई कहीं ना कहीं वो थोड़ा अपने कोच के जाने के बाद डाउन रहेगा, कुछ ना कुछ तो उनके मन में चलेगा, उनके माइंडसेट में कुछ ना कुछ तो बदलाव होगा और इसका फायदा नॉर्थ यूनाइटेड एफसी को मिलेगा। नॉर्थ यूनाइटेड एफसी इस मैच पे जीत के बाहर जा सकता है तीन पॉइंट के साथ, या मैच ड्रॉ हो सकता है, इस तरीके का ही सिचुएशन है। अगर एटीके मोहन बागान कमबैक कर लेता है तो भाई वहाँ पर भी कोई सरप्राइज हमें नहीं लगेगा, क्योंकि एटीके मोहन बागान टीम कुछ वैसा ही है भाई, वो किसी भी टीम को मोड़ कर रख सकता है। तो फिर भी मैं यहाँ पर नॉर्थ यूनाइटेड एफसी को पिक कर रहा हूँ। नॉर्थ यूनाइटेड एफसी का जीतने का चांस रहेगा पचपन परसेंट, पैंतालीस परसेंट रहेगा एटीके मोहन बागान का। आप लोग भी अपना परसेंटेज जरूर शेयर करना। फिलहाल के इस वीडियो को यहीं पर एंड कर रहा हूँ। आपको बहुत बहुत शुक्रिया टाइम निकाल के इस वीडियो को देखने के लिए। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक जरूर कर दीजिए, अपने दोस्तों से इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए ताकि उनको भी इस तरह की इंपॉर्टेंट चीज़ों के बारे में पता चले। और आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर दीजिए ताकि आपको फटाफट नोटिफिकेशन मिल जाए जब भी मैं वीडियो अपलोड करूँ।